Hello friends, welcome to Tech Creations. कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्लास टेंथ मैथमेटिक्स के लिए rd sharma या rs aggarwal में से आपको कौन सी बुक लेनी चाहिए। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं rs aggarwal की secondary school mathematics for class 10 की बुक को। तो भारती भवन पब्लिकेशन की ये बुक है। एमआरपी इस बुक की 595 है। डिस्काउंटेड प्राइस पर आप ये ऑनलाइन शॉपिंग साइट से बाय कर सकते हो। इवन डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप वहाँ से भी जाकर इसको परचेज कर सकते हो। तो ये इस बुक का सिक्सटीन एडिशन है। 2020 का फर्स्ट एडिशन आया था 1991 में। rs aggarwal और वीना अग्रवाल ने इस बुक को लिखा है। rs aggarwal MSc और पीएचडी की है, वहीं वीना अग्रवाल ने बीए और बीएड किया है। तो सबसे पहले हम इसके कंटेंट्स पे नज़र डाल लेते हैं। उससे पहले आपको इसमें मैथमेटिक्स का सिलेबस मिलेगा क्लास टेंथ के लिए। फिर उसके बाद आपको वेटेज मिलेगा कि क्लास टेंथ cbse examination paper में आपको किस यूनिट से या फिर किस चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चंस मिलेंगे। ये कंटेंट्स आ जाता है जिसमें आपको पहली यूनिट मिलेगी नंबर सिस्टम की, जिसमें आपको चैप्टर मिलेगा रियल नंबर्स का। फिर अलजेब्रा की यूनिट है जिसमें आपको polynomials, linear equations in two variables, quadratic equations, arithmetic progression. फिर ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की यूनिट है जिसमें आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री नाम का चैप्टर मिलेगा। फिर ज्योमेट्री के तीन चैप्टर्स, फिर ट्रिग्नोमेट्री के पाँच, मेंसुरेशन के तीन, फिर ये स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी के दो चैप्टर्स मिलेंगे। तो ये पहला चैप्टर आ जाता है रियल नंबर्स। आपको सबसे पहले एक बेसिक थ्योरी मिलेगी, मतलब डेफिनेशंस टाइप मिलेंगी कि लेमा क्या होता है, यूक्लिड्स डिवीजन लेमा के बारे में आपको बताया जाएगा। फिर रियल नंबर्स क्या होते हैं उन सबकी उन सभी चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा कि आप दो गिवन नंबर्स का एचसीएफ निकाल सकते हो यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम को इस्तेमाल करके। इस बुक में आपको एग्जाम्पल्स मिलेंगे, इलस्ट्रेटिव एग्जाम्पल्स, जिनसे आप ये जान सको कि क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है क्लास टेंथ मैथमेटिक्स में। फिर ये एक्सरसाइज वन ए आ जाती है, इसमें टोटल आपको इलेवन क्वेश्चंस मिलते हैं, फिर उन सभी के आपको आंसर्स मिलेंगे। फिर ये आपको दूसरा टॉपिक मिलेगा इस चैप्टर में, fundamental theorem of arithmetic solve examples. और फिर उसके बाद आपको एक्सरसाइज मिलेगी प्रैक्टिस के लिए, एक्सरसाइज वन बी। तो दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें कि इस बुक में क्या है खास, तो देखिए दोस्तों ये जो बुक है टोटली एनसीईआरटी पैटर्न पर बेस्ड है, यानी कि जो एनसीईआरटी में क्वेश्चंस दे रखे हैं वो सभी इसमें मौजूद हैं। उसके साथ साथ इस बुक में जो और क्वेश्चंस मौजूद हैं वो टोटली एनसीईआरटी के ही क्वेश्चंस हैं, बस उनकी डिजिट और उनकी स्टेटमेंट थोड़ी चेंज कर दी गई है। तो यानी कि एनसीईआरटी और rs aggarwal में ऐसा कुछ खास डिफरेंस नहीं है, बस इसमें आपको प्रैक्टिस के लिए ज़्यादा क्वेश्चंस मिलते हैं, जिससे कि अगर आप एनसीईआरटी अच्छे से लगा चुके हो, दो तीन बार सॉल्व कर चुके हो, तो आप जब rs aggarwal सॉल्व करने बैठोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी और आपकी प्रैक्टिस भी बहुत अच्छी होती चली जाएगी और आप अकेडमिकली बहुत अच्छा कर सकते हो। तो ओवरऑल मैं बताऊं आपको तो जो rs aggarwal है ये कंप्लीट एकेडमिक बुक है, ये सभी स्टूडेंट्स के नज़रिए से बनाई गई है, चाहे वो स्टूडेंट मैथमेटिक्स में वीक हो या फिर वो मैथमेटिक्स में स्ट्रांग हो। तो ये बुक किसी भी तरह के स्टूडेंट को कोई भेद नहीं करती, ये बुक सभी के लिए है। जो एनसीईआरटी के साथ इस बुक को पढ़ना चाहे वो पढ़ सकता है, क्योंकि इसमें क्वेश्चंस टोटली एनसीईआरटी बेस्ड है और काफ़ी लीनियंट वे में कंटेंट ऑर्गेनाइज किया गया है इस बुक का, और जो क्वेश्चंस हैं वो भी काफ़ी अच्छे मौजूद हैं। तो ये rs aggarwal है। अब हम देख लेते हैं rd sharma को, फिर मैं फाइनली आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको इन दोनों में से कौन सी बुक लेनी चाहिए। तो ये आ जाती है rd sharma, धनपत राय पब्लिकेशन की ये बुक है, 545 इसकी एमआरपी है। डॉक्टर rd sharma ने इस बुक को लिखा है, जो कि बीएससी ऑनर्स और एमएससी गोल्ड मेडलिस्ट हैं। साथ ही साथ उन्होंने पीएचडी किया है यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान जयपुर से। तो सबसे पहले हम इसके कंटेंट को देख लेते हैं। तो 2020 का ये एडिशन है, थर्टीन रिवाइज एडिशन, और जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ 545 एमआरपी है, यानी कि rs aggarwal से 50 रुपीज़ कम। तो इसमें आपको टोटल 16 चैप्टर्स मिलेंगे, जितने चैप्टर्स आपको एनसीईआरटी में मिलते हैं। ये पहला चैप्टर है रियल नंबर्स, सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन मिलेगा रियल नंबर्स के रिगार्डिंग, फिर डिविजिबिलिटी के बारे में आपको बताया जाएगा, फिर ये थर्ड टॉपिक है इसमें यूक्लिड्स डिवीजन लेमा। तो उसी तरह से आपको ये बुक मिलेगी जिस तरह से rs aggarwal मिली है, यानी कि आपको इसमें इलस्ट्रेटिव एग्जाम्पल्स मिलेंगे, फिर आपको एक्सरसाइज मिलेगी, इलस्ट्रेशंस मिलेंगे आपको, और थ्योरम्स मिलेंगी, केसेस मिलेंगे, सभी चीज़ आपको मिलेगी। फिर एक्सरसाइज आ जाती है लेवल 1 एंड लेवल 2। आप तो दोस्तों ये बुक भी एनसीईआरटी के पैटर्न पर ही बेस्ड है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चंस का लेवल होता है, डिफिकल्टी लेवल की बात हो रही है, वो थोड़ा हाई होता है as comparison to NCERT as well as RS Aggarwal. इसमें जो आपको क्वेश्चंस की वैरायटी मिलती है वो काफ़ी ज़्यादा मिलती है। ये टोटली एनसीईआरटी पर बेस्ड नहीं है कि यानी कि इसमें जो आपको क्वेश्चंस मिलेंगे ऐसा नहीं है कि वो केवल एनसीईआरटी के ही क्वेश्चंस हैं और एनसीईआरटी के जो क्वेश्चंस हैं उनकी डिजिट और स्टेटमेंट को बदल के इसमें डाल दिए गए हैं। उसके अलावा आपको कुछ नए क्वेश्चंस मिलेंगे जो ना सिर्फ आपको अकेडमिकली बूस्ट करेंगे बल्कि आपको एक कंपटीशन का बेस क्रिएट करेंगे, क्योंकि इसमें आपको जो वाइड वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस मिलती है, wide variety of questions in the sense आपको इसमें एमसीक्यूज में भी मिलेंगे और आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी मिलेंगे। हालांकि आपको rs aggarwal में भी मिलते हैं, लेकिन जो एमसीक्यूज इस बुक में मिलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम्पिटेटिव है, कम्पिटेटिव इन नेचर है as comparison to RS Aggarwal, जिनसे आप कंपटीशन की प्रिपरेशन कर सकते हो। जैसे क्लास इलेवेंथ एंट्रेंस के लिए जो यूनिवर्सिटीज़ के एग्जाम होते हैं, जैसे एएमयू का, जेएमआई का और भी काफ़ी सारे। इसके साथ साथ अगर आप क्लास इलेवेंथ में पीसीएम या फिर मैथमेटिक्स के साथ कंटिन्यू करना चाहते हो तो आपको rd sharma लेनी चाहिए rs aggarwal के बजाय। मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा क्योंकि इसमें आपको क्वेश्चंस भी ज़्यादा मिलते हैं rs aggarwal के कंपेरिजन में, साथ साथ एनसीईआरटी के कंपेरिजन में, और जो क्वेश्चंस का डिफिकल्टी लेवल है वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई है, यानी कि इसमें आपको स्टैंडर्ड क्वेश्चंस मिलेंगे। जो प्रॉब्लम्स मिलेंगी वो आपको काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग मिलेंगी, जिनको आप अगर लगाने बैठो तो आपको टाइम लग सकता है। तो मेरा आपको सजेशन रहेगा कि अगर आप केवल अकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहते हो, मतलब आप केवल अच्छे मार्क्स स्कोर करना चाहते हो क्लास टेंथ मैथमेटिक्स में, तो आपको rs aggarwal लेनी चाहिए। और बाकी अगर आप अपने कंपटीशन का एक बेस क्रिएट करना चाहते हो, आपको मैथमेटिक्स में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है, आपको मज़ा आता है।
मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस लगाने में, तो आपको rd sharma लेनी चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी बुक है जो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करती है। कंपैरिजन किया जाए प्राइस के बेसिस पे तो प्राइस में भी ये बुक थोड़ी सस्ती है और इसमें आपको क्वेश्चंस भी ज़्यादा मिलते हैं, साथ साथ कंटेंट भी ज़्यादा मिलता है। लेकिन मैं आपको ओवरऑल सजेस्ट करूँगा, चाहे आप rs aggarwal लें या rd sharma लें, आप पहले एनसीईआरटी लगाइए। आप कोशिश कीजिए कि आप दो तीन महीने में एनसीईआरटी को एटलीस्ट दो बार सॉल्व कर लें, जिससे कि आपका एक बेस तैयार हो जाए। फिर आप इन दोनों में से किसी भी रेफरेंस बुक को ले सकते हो। और भी रेफरेंस बुक आती है, जैसे कि केसी सिन्हा टुगेदर विद की आती है, ऑल इन वन आती है, लेकिन उन बुक्स को लेने का कोई ऐसा फ़ायदा नहीं है। मेरे अकॉर्डिंग मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप rs aggarwal या rd sharma में से ही किसी एक बुक को लें। अगर आप अपने अकेडमिक को अच्छा करना चाहते हो, मतलब आप मैथमेटिक्स में थोड़े वीक हो, आपको थोड़ी डिफिकल्टी होती है क्वेश्चंस निकालने में मैथमेटिक्स की, तो आपको rs aggarwal लेनी चाहिए। बाकी अगर आप मैथमेटिक्स में अच्छे हो, आप अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो मैथमेटिक्स के और आपकी फ्रिक्वेंसी भी अच्छी है क्वेश्चंस निकालने की, तो आपको rd sharma लेनी चाहिए। ये आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट बुक रहेगी। और साथ साथ अगर आप इलेवेंथ में मैथमेटिक्स के साथ ही कंटिन्यू करना चाहते हो, आपने प्लान बना रखा है कि आपको पीसीएम या फिर कॉमर्स में मैथमेटिक्स लेनी है, तो यकीन मानिए दोस्तों आपको rd sharma ही लेनी चाहिए। और भी बुक्स आती हैं कंपटीशन के लिहाज से, जैसे कि पियर्सन की आती है और मैकग्रॉ-हिल पब्लिकेशन की आती है, लेकिन उन सभी बुक्स का कोई फ़ायदा नहीं रहता, क्योंकि आपको सबसे पहले अकेडमिक स्ट्रॉन्ग करना होता है। तो आप अकेडमिक स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं rd sharma से। इसके साथ साथ आपको जो वाइड वाइड ऑफ क्वेश्चन मिलेंगे उनसे आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो ये दोनों बुक अपनी अपनी जगह बेहतर है। मैं दोनों में से ये नहीं कहूँगा कि ये बेस्ट है या ये बेस्ट है, दोनों अपनी अपनी जगह बेस्ट है। ये डिपेंड करता है आपकी सुटेबिलिटी के ऊपर। आप मैथमेटिक्स में अच्छे हैं तो आप rd sharma लीजिए, बाकी आप मैथमेटिक्स में थोड़े वीक हैं और आपको थोड़ी कठिनाई होती है मैथमेटिक्स के सवाल निकालने में, तो आपको rs aggarwal लेनी चाहिए। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से सजेस्ट करूंगा कि आप इन दोनों में से किसी एक बुक को लेने से पहले एनसीईआरटी को एटलीस्ट दो तीन बार सॉल्व कर लो। इसमें जो एग्जाम्पल्स, जो इलस्ट्रेशंस और जो क्वेश्चंस मौजूद हैं एक्सरसाइज के साथ साथ जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं बुक के एंड में, अगर आप उनको लगा लोगे तो जो आपका अकेडमिक बेस है वो काफ़ी अच्छा क्रिएट हो जाएगा, जिससे कि अगर आप किसी रेफरेंस बुक का सहारा लो भी ना, तब भी आप अपने अकेडमिक में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। तो आप मेरी इस बात को याद रखिएगा कि आप सबसे पहले दो तीन चार महीने जितना भी समय लगे दो तीन बार एनसीईआरटी को अच्छे से सॉल्व कर लीजिए, एक एक चीज़ को आप अच्छे से पढ़ लीजिए, इससे आपका बेस बहुत अच्छा क्रिएट हो जाएगा। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो या फिर किसी भी तरह की जानकारी मिली हो इन बुक से रिलेटेड, तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी ही बुक्स और ऐसा ही कंटेंट रेगुलरली मैं आपके लिए क्रिएट करता रहूँ। Thank you for watching the video. मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।